फैन्स हाय रश्मी देशाई के सपोर्ट में और किया उनको सोशल मीडिया पर ट्रेंड जी हां कौन से नंबर पर रश्मी देशाई हो रही है ट्रेंड और क्या कह रही है फैन्स के मैं आपको बताऊंगी लेकिन अगर आपने चाण को सब्सक्काइब नहीं किया है लाखो का जो है ट्रांस्वर अरहान ने अपने एकाउंट में किया जब रश्मी देसाई घर के अंदर थी और उनको पता तक नहीं चला उन्होंने एक इंटर्व्यू दिया जिसमें उन्होंने बोला कि मैं इमोशनली इन सभी चीज़ों को लेगर बहुत ही ज़्यादा दुखी हूँ क्योंकि मेरे पीचे से ये सारी चीज़े हुई है इतना ही नहीं अरहान ने ये जो बैंक ट्रांसफर की स्क्रीन शॉट्स बाह नहीं किये थे और रश्मी का ये कहना है कि उनकी जो बैंक स्टेटमेंट है उसके इसता से स्क्रीन शॉट्स लीग हो जाना उनके लिए आश्चर्य की बात है क्योंकि उन्होंने वो शॉट्स किसी के साथ ऐसे शेयर नहीं किये थे ये सभी चीज़े होने के बाद अरहान ख और उनको कर रहे हैं ट्रेंड और वो कह रहे हैं कि रश्मी तुम घबराओ नहीं हम तुमारे साथ है बहुत ही प्यारे प्यारे मेसेजजेज अगर मैं कहूं तो वो रश्मी देसाई के लिए लिए लिख रहे हैं फैंस लिख रहे हैं कि जब वो घर के अंदर थी तब भी रश्मी ने बहुत कुछ सहा है, और अब घर के बाहर आने के बाद भी जो है, उसके साथ इतना सारा हो रहा है, तुम घबराओ नहीं, रश्मी, हम तुम्हारे साथ हैं. We support रश्मी देसाई, love you always and God bless you. Yes I know, once she is very strong, fans लिख रहे हैं, it feels like रश्मी देसाई's own group has boycotted her, everyone is saying mean things about her, we love रश्मी देसाई, लोगों का कहना है कि उसके खुद के ग्रुप ने भी उसको छोड़ दिया, ऐसा लगता है और सब उसके बारे में ऐसी बाते क्यों कर रहे हैं, लेकिन हम जो हैं रश्मी देसाई के स साथ हैं, we love रश्मी देसाई, she is the best and beauty queen रश्मी देसाई, तो यह हैश्टेग जो है, trend हो रहा है और लोग कहना है कि हम रश्मी के साथ हैं, तो आपको क्या लगता है, यह जो सारी चीज़े हुई हैं रश्मी घर के अंदर थी, उनके रिलेश्निशिप को लेकर बाते आई, फिर भी बहुत स्ट्रॉंग रही, लड़ती रही और गेम खेलती रही, लेकिन अब बहर आने के बाद भी लगता है, उनकी तकलीफे कम नहीं हुई हैं, आपको क्या लगता है, आप क्या सोचते हैं सब में कि अरहान और रश्मी के वीच में जो चीज़े हुई हैं, उसमें आपको कौन गलत लगता है, कमेंट जरूर कीज़ेगा, लेकिन कमेंट से पहले चाल को सब्सक्राइब करना मने लिएगा